नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेन धर्मा सर्मार्ग वास्तु सास्त्र में नमक के उपाय का बहुत मात्र है क्योंकि माना जाता है घर के नमक जो होते हैं घर में आपका रखावा वो आपके सुक सम्रुदी को बढ़ा देते हैं क्योंकि नमक का सीधा सम्मंद अगर हम जोतिस की माने तो राहू और केतू के बुरे प्रभाओं को दूर करने से है वैसे हमारे सास्त्रों में नमक को चंद्रमा और सुक्र का परतिनीधी भी माना गया है और इसके उपाई से नमक के उपाई से चंद्र और सुक्र के दोनों के असुप परभाओं से भी बचा सा सकता है वैसे तो आपके जीवन की समस्याएं नमक से ही खत्म हो सकती है देखिए नमक वैसे तो सफेद नमक ही आपको यूज करना है क्योंकि सफेद नमक ज्यादा कारगर है अगर आपको समुद्री नमक मिल जाए तो और अच्या है पर क्या आपको पता है यह जो नमक आप अपने टॉयलेट में रखते हैं बाथरूम में या फिर आप अपने यहां पर देखिए दो नमर यूज कर सकते हैं तो देखिए उस पेन में ही आप उसको आप नमक को फेक दिया करें इससे क्या होगा जितने गंदे जगह में वो नमक फेकेंगे ना उतना ही ज्यादा आपके घर में सकायत्मक उड़ जाएगी क्योंकि निगिटिविटी को न पात्रूम में एक चोटी सी कांच की कटोरी में रखना सुरू कर दें और जब भी आपको जैसे कि हर सब्ता चेंज करें या तो मंगलवार या फिर सनिवार क्या करेंगे पिछले वाला नमक है उसको आप टोईलेट में फ्लस कर दें और देखिए इस नमक को आप एक बात हम सिर्फ आपके घर के वास्तू को ठीक करता है बलकि आपके जीवन में आने वाली निगेटिवटी को भी समात करता है अगर आप नियमी त्रूप से पोछे के पानी में नमक डालते हैं याद रखिए फिटकरी से ज्यादा नमक के फाइदे होते हैं आप करके देखें कीजिएगा आप देखिएगा खाना में स्वाद बढ़ जाएगा क्योंकि जो भी नकात्मक चीजे हैं जो भी आपके जीवन को परिसान कर रहा है वह नमक सोकता है सिंबल सी चीज है पर इसको करने से आपको बेनिफिट मिलेंगे और जब कुछ खास दिन हो तो नमक का प्र रखने एक बात हमेशा ही याद रखें इस टील का 2 अबबा या पिर टीन पर प्लास्टिक का डबा नमक रखने के लिए यूजरů ना करें जब भी यूजरों के काच के बरतन में और उस facto जार लांग घालकर रखके तॉर आपको जो नमक है वो फ्रेश रहे निगेटिव इ मिलाकर हाथ पैर धोईए और फिर पोश कर सो जाईए थकावट भी दूर होगी नीद भी अच्छी आएगी अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बीवार है तो उसके बेड़ के नीचे कांच के बरतन में नमक भर कर रख दें हर बद हपते इसको बदले उनका स्वास्त जल् कुछ दिनों के बाद जब नमक पिघलने लगे तब उसको उठा कर आप किसी गंदे नाले में डाल दें या फ्लस कर दें और उसके बात फ्रेस नमक रख दें जब नमक का कलर चेंज हो जाए या वह पिघलने लगे तो समझ जाए ये नकारतमक उर जाएं को सोख रहा है वैसे घर में पोचा तो लगता ही होगा सिर्फ गुरू बार के दिन पोचा मत लगाईए अगर बहुत ज़रूरी हो लगाना तब पानी में एक चुटकी, हल्दी डाल कर लगाईएगा अगर बहुत ज़रूरी हो तब इससे क्या होगा आपका पोच्छा लगाने का दोस कड़ जाएगा और नकारत्मक उड़ जाएं भी समाप्त होंगी घर के वातावरन की पवित्रता बढ़ जाएगी मालक्षमी की प्राप्ति के मार्ग खुल जाएगे और गुरुवार के दिन तो पोच्छा नहीं लगाना लेकिन बाके की दिनों में आप नमक मिलेवे पानी से पोच्छा लगवाईए या आप चाहें तो फिट करीब भी डाल के आप पोच्छा लगवा सकते हैं तो क्या होता इससे न एक तो जो सुक्छ में जीवानों की टानों है उनसे रख्छा होगी दूसरा घर भी आपका साफ रहेगा अगर आप बैपसाई हैं तो आपको ये काम जरूर करना चाहिए क्योंकि आपके घर में धन में जो धन जो आता है न बैपसाईयों का तो दोच का काम है धन आता ही रहता है तो बरकत बढ़ जाएगी तो ये प्रियोग हलांकी सबके लिए है ये प्रियोग आप जरूर करें हमने टॉपिक रखा है नमक के डब्बे में डाल दे आखिर क्या डालेंगे आपके कीचन में जो नमक है न वह सबसे जादा पवित्र माना जाता है क्योंकि ये नमक आपको सवस्त भी रखता है और आपके जीवन की परिसानियों को दूर करता है तो यह जो आपके kitchen का नमक है इसके डब्बे में आप एक तो कांच के डब्बे में रखें प्लास्टिक में मत रखिएगा नमक दूसरा नमक को हमेशा ढग कर रखना चाहिए कभी भी open एक खुला हुआ छुडा हुआ ऐसा मत कीजिएगा क्योंकि नमक नकात्मक चीजों को सोकता है और आप open छोड़ देंगे खना बनाने वाला नमक तो वो चीजों को सोक लेगा नकात्मक चीजों को तो आप लोग का स्वास्त अच्छा नहीं रहेगा इसलिए इसमें नमक की पवित्रता बनी रहे नमक नकात्मक चीजियों को ना सोखे इसलिए इसमें दो चार दाने लौंग के डाल के रखिए तो आपके नमक में बरकत भी रहेगी मालक्ष्मी परसंद न होंगी आप सभी स्वास्त रहेंगे कभी कभी क्या होता है जीवन में परिसानी बढ़ जाती है खास कर धन की मुस्किलें बहुत परिसान करती है घर में लोगों का स्वास्त अच्छा नहीं रहता है पती पत्नी है पती का दिमाग कहीं और है पत्नी का दिल कहीं और लगा है यानि सब को यह एक साथ हैं पर किसी को किसी से नहीं बनती प्रेम लगता है कहीं खो गया है तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिए क्या करेंगे एक काच का ग्लास ले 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 अगर वाइट हो तो उसमें हलका सा आपके पास लाल पेंट है तो ठीक है थोरा सा लगा दीजियेग कांच के गलास में अब इसमें पानी भर लें आप तीन भाग एक भाग खुला छोड़ दें खाली छोड़ दें और इसमें एक चमच नमक डाल दें इसको ढखना नहीं है खुला ही रहेगा कहां रखेंगे घर के दक्षिन पस्चिम कोने में घर के किसी भी कोने में दक्षिन प एक महने के बाद आप इसको चेंज करें बेसिन में डाल दें फ्लस कर दें फिर से फ्रेस वाटर में फ्रेस नमक रख दें आप देखिएगा जीवन की हर मुस्किलों से आप आसानी से बाहर आ जाएंगे अपने घर के बात्रूम में अगर आप एक काच की कटोरी में छोटी सी कटोरी ले लें उसमें नमक भरकर एक कटोरी रख दें तो इससे क्या होगा पूरे घर का ही वास्तु समाप हो जाता है घर का बरकत बढ़ता है घर में धाना आने के स्रोध बनते हैं घर की समस्याएं पर याद रखेते हाई हैं और घंवाहि इसने के ल फटिंध्य नमक हमेसा गिर्णा नहीं चाहिए हाँ तो हाँ नमक ना दे रिष्टे भिगडेंगे घर में विवाद होंगे तो भोजन पकाते वक्त बहुत सा एक लोग क्या करते नमक चखते हैं मत चखिए दर्टा आएगी बरकत खो जाएगी नमक और सीसा दोनों ही राहू का कारक है इसलिए यदि आप सीसे के बोतल में न जाहू भी अनुकूल फल देगा ग्रिकलेस समाफ्थ हो जाएगे जीवन में खुसी आएगी बरकत बढ़ेगी तो छोटे-छोटे प्रयोग तो हैं जो आपके घर के खुसियों को नजर नहीं लगने देते और नमक का ये प्रयोग आपके घर में जो आपकी परिसानी उसको समाफ्थ करते हैं अगर आपको कोई वक्ती पसंद नहीं है तो उसके घर का नमक मत खाईए उसका मीठा खा सकते हैं क्योंकि पापी पुरुस के हां नमक तो कदापी नहीं खाए नहीं तो जीवन में परिसानी बढ़ेगी मजबूरी में या दवाब में भी किसी का नमक नह पाह कर दें तो मन प्रशन न रहता है मांसिक टेंसन दूर हो जाती है तो खाना बाला ने वाला जो नमक है उसमें लॉंग डाल कर ही रखना है और बांकी जगह आपको बीना लॉंग डाले उपन नमक पर अपने कीचन का नमक हमेशा कांच के बरतन में रखे और उसमें तो पू झालॉंग झाओ रखें लॉंग झालॉंग के बयुः समकल रहना बालॉंग impres שמتي पने कीचे तो रहता है और ईween बालॉंग झालॉंग